हेलो गाइस, तो हमने पिछली वीडियो में देखा था ये इंट्रोडक्शन, क्या इसकी फैसिलिटीज़ है, क्या इसकी फंक्शनलिटीज़ है, यह सब देखा था हमने। आज हम देखेंगे HTML kya hoti hai, HTML ki defination, what is HTML। HTML is a hypertext markup language. यह एक प्रकार से hyper text markup language है। इसमें डिफरेंट डिफरेंट टेक्स्ट यूज़ होके एक वेब पेज बनाते हैं। इसका syntax होता है doc type H T M L, H T M L head. ये इसका ये, ये इसका syntax होता है। syntax इसकी जहाँ से HTML स्टार्ट हो रहा है वहाँ जो ये HTML tag close हो रहा है, इनको हम tags बोलते हैं। ये इनको हम tags बोलते हैं। इस चलो हम आपको एक program बनाकर दिखाएंगे। तो हम चलते हैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड में। अगर जिस, जिस किसी स्टूडेंट के पास ये सॉफ्टवेयर नहीं है तो ये free of cost Google Chrome पे, हमारे Google site Visual Studio Code पे अवेलेबल है। आप वहाँ से फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। इसको डाउनलोड कैसे किया जाता है मैं ये भी बताऊंगा, लेकिन अभी चलते हैं हमने हमारे video की ओर। तो एक फ़ाइल बनाई हमने hello dot H T M L. ये कैसे बनाते हैं, यहाँ से इसको पहले तो इसको डेस्कटॉप पे ओपन कर लेते हैं। विजुअल स्टूडियो कोड के नाम से है सॉफ्टवेयर। फिर फाइल्स में जाते हैं, ये रहा यहाँ हमारे न्यू फाइल। न्यू फाइल यहाँ क्रिएट कर लेंगे हम। ये रही न्यू फाइल। इसको पहले कंट्रोल प्लस एस से सेव कर लेंगे। ये यहाँ पे सेव होती है, यहाँ पे हम यहाँ पे सेव कर लेते हैं my, my program dot H T M L, या डॉट एच टी एम एल नहीं लिखो तो यहाँ पे, यहाँ पे HTML select कर लेंगे। फिर सेव के बटन पे क्लिक करेंगे। ये, ये हमारा program बन गया है एक प्रकार से। अब इसके अंदर हम डिज़ाइनिंग करेंगे, इसका कोड लिखेंगे HTML का। तो स्टार्ट करते हैं पहले less than H T M L greater than. ये अपने आप ले लेता है HTML के टैग्स को जो क्लोज होते हैं उसको। यहाँ से हेडिंग दे देंगे, हेड, हेड हेडिंग आ गया माई फर्स्ट, फर्स्ट program. इसी के अंदर टाइटल भी दे सकते हैं हम। टाइटल जो टैग होता है, माई प्रोग्राम। ये इसका मेन syntax होता है, प्रारूप होता है एक प्रकार से, इसका मेन हेड होता है। फिर यहाँ से स्टार्ट होती है इसकी बॉडी, प्रोग्राम की मेन बॉडी यहाँ से। ये टैग है H one, my name is Manoj. इसको हम कंट्रोल एस से सेव कर लेंगे। फिर हम इसकी डायरेक्टरी में चलते हैं जहाँ से ये जहाँ पे ये प्रोग्राम सेव हुआ है वहाँ पे चलते हैं। तो हमने सेव किया था इसको माई फाइल्स के अंदर, दिस पीसी के अंदर, माई फाइल्स के अंदर, लोकल डिस्क एफ में। यहाँ पे HTML की सीरीज़ में इसको सेव किया था हमने माई प्रोग्राम के नाम से। इस पर डबल क्लिक करते हैं, ये प्रोग्राम रन हो जाएगा। ये देखो गाइस, ये आ गया। ये देखो program dot H T M L के नाम से हमने इसको सेव किया था और ये हमने बॉडी में दिया था, ये माय नेम इज़ मनोज, और ये हमने हेडिंग में दिया था। ओके गाइस, तो आप समझ गए होंगे कि HTML language कैसे काम करती है। ओ ये ऑनलाइन नहीं है, ये ऑफलाइन है, लोकल लोकल पे काम कर रही है, लोकल होस्ट पे काम कर रही है। तो हमने यहाँ पे देखो जैसे H two H two tag लिया, ये हेडिंग के टैग्स है, जैसे माय नेम इज़ सोनू, इसको फिर सेव किया। फिर देखो यहाँ पे ये वापस आ गए हम, यहाँ से रिफ्रेश करो, देखो my name is Sonu. Okay guys, समझ गए होंगे कि ये कैसे काम कर रहा है। चलते हैं अपनी प्रेजेंटेशन की ओर। अगला topic, some importance of tag use in creating web page. Web page में जो मोस्टली यूज होते हैं doc type H T M L. Declaration define this document H T M L five document. ये डिक्लेयर करने के लिए होता है HTML, जो HTML का जो डॉक्यूमेंट है उसको डिक्लेयर करने के लिए होता है। ये अभी न्यू वर्जन में आया है HTML फाइव में। HTML ये भी टैग है H T M L. Root element of an H T M L, यह है मेन जो हाइपर टेक्स्ट मल्टीपल लैंग्वेज होती है उसके पेज का रूट एलिमेंट है, मेन एलिमेंट है मुख्य, यही हमेशा ये यूज में आएगा। जो ये HTML टैग है ना, ये हमेशा यूज में आएगा। Heading tag, element contains meta information about the H T M L page. ये जो जो मेन जो उसकी इंफॉर्मेशन है पेज की, हेडिंग के अंदर सेव होती है, सेव रहती है HTML पेज की जो भी है इंफॉर्मेशन वो। Title element specify a title for the H T M L page. जो ये HTML पेज का जो टाइटल है वो हम टाइटल टैग के अंदर लिखेंगे, उसको टैग बोलते हैं।
इसको टैग बोलेंगे हम। ये जो टैग, ये सारे टैग्स है रेड कलर में दिख रहे हैं आपको। ये बॉडी, ये मेन होती है पेज की, वेब पेज की हमारी। इसी में हम सारी कोडिंग करेंगे आगे, कैसे वेब पेज डेवलप किया जाता है। Element define the document body and is container for all the visible content such as a headings, paragraphs, image, hyperlinks, table, list, etcetera. आप इसमें देख रहे हैं कि इसमें दिया हुआ है हेडिंग्स, पैराग्राफ्स, इमेज, हाइपरलिंक्स, ये सभी बॉडी में ही यूज़ होंगे।